नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और एक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं वो वीडियो है नाला pakistani reaction का और इसका टाइटल है Bangladesh is planning for atom bomb to control India. जी हाँ, ये बात बिल्कुल सही है। अ, बांग्लादेश में किसी यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं शायद कोई, उनका कहना है, उनका पाकिस्तान प्रेम जाग गया है, उनको नहीं पता कि उनके माँ-बाप पर क्या पाकिस्तानी फौज ने किया। खैर उस बारे में बात नहीं करनी है, अ, भूल गए तो भूल जाओ भाई, अच्छी बात है। तो उन्होंने कहा कि हमें पाकिस्तान के साथ न्यूक्लियर पैक्ट करना चाहिए जिससे हम भारत को काउंटर कर सकें। मतलब <laughs> ऐसा लगता है जैसे, अच्छा पहले मैं उनकी बात सुनवा देता हूं, सुन लीजिए।
Nuclearization, I mean that we have to develop a nuclear treaty with our former adversary Pakistan. Without alliance and without technology, India cannot be deterred. Pakistan is the most reliable, trustworthy security ally of Bangladesh. That is exactly, this is exactly what the Indians want us not to believe.
सुन लिया? अब ये ठीक वैसी बात हो गई कि मान लीजिए पाकिस्तान का किसी से पंगा होता है और पाकिस्तान कहे कि एक काम करते हैं, हम भारत के साथ हाथ मिला लेते हैं, उससे न्यूक्लियर पैक्ट कर लेते हैं। आप सोचिए, बांग्लादेश के प्रोफेसर महाशय ये बात कह रहे हैं, तो बांग्लादेशियों का तो बेड़ा गर्क होना तय है। अब बांग्लादेशी क्यों कह रहा हूं, पूर्वी पाकिस्तान के लोगों का बेड़ा गर्क होना तय है। इस तरह की सोच होगी, माइंडसेट होगी, बिल्कुल हम तो welcome करते हैं भाई, आप पाकिस्तान से हाथ मिलाइए, आप पाकिस्तान से न्यूक्लियर पैक्ट करिए, बिल्कुल करिए, बहुत मजा आएगा। चलिए वीडियो में देखते हैं क्या है।
बांग्लादेश इस वक्त जो है बुखलाहट का शिकार हो गया है और बड़ी से बड़ी जो है गलती कर रहा है। अब बांग्लादेश के प्रोफेसर ढाका के अंदर एक प्रोफेसर हैं, उन्होंने ये बयानिया रखा है कि बांग्लादेश पाकिस्तान के साथ मिल के जो है एटम बम बनाएगा और ये एटम बम अगर वो बनाएगा तो भारत उसको नहीं डरा सकेगा, बल्कि वो भारत को डरा सकेगा। और बांग्लादेश पाकिस्तान का जो है एक अलॉय भी है। ये जो खबरें हैं इससे ये साबित हो रहा है कि बांग्लादेश का जो है बेड़ा गर्क होने में कुछ महीने नहीं कुछ ही दिन बाकी हैं, क्योंकि अगर देखा जाए इकोनॉमिकली देखा जाए, डेमोक्रेसी के एतबार से देखा जाए तो इंडिया एक बहुत बड़ा मुल्क है। और अगर एटम बम की बात करें तो पाकिस्तान के पास भी एटम बम है, तो हमने इंडिया को कितना डरा लिया एटम बम से। तो ये अवाम तक ये खबर भी पहुँचाएगी, उनका रिएक्शन भी लेंगे। दूसरी जानिब मैं ये भी कहूँगी कि बांग्लादेश अगर भारत की डेमोक्रेसी को इग्नोर कर रहा है, भारत की डिप्लोमेसी को इग्नोर कर रहा है, तो भारत की रॉ एजेंसी भी तो मौजूद है जो कि कहते हैं ना कि घर में घुस के मारती है। और हमने देखा है जिस जिस कंट्री के अंदर भारत के अगेंस्ट गवर्नमेंट बनती है छः सात महीनों में इस गवर्नमेंट का सफाया हो जाता है, कौन करता है और कहाँ से गैबी मखलूक आती है। सो अवाम की तरफ बढ़ते हैं और जानते हैं उनकी राय कि
नहीं, ऐसा कब हुआ? पाकिस्तान में एंटी इंडिया गवर्नमेंट तो सतहत्तर साल से है, वहां पे कुछ नहीं हुआ। अफगानिस्तान में एंटी इंडिया गवर्नमेंट नहीं है। आ, ईरान में भी एंटी इंडिया गवर्नमेंट नहीं है, लेकिन अभी ईरान के जो प्रेसिडेंट हैं, अपने प्रेसिडेंट कौन जो भी हैं, खुमैनी साहब, उनका एक बयान आया है। वो बेचारे चिड़े हुए हैं कि भारत इसराइल के साथ क्यों मदद करता है और इसराइल के, की दोस्ती क्यों है उसके साथ, तो थोड़ा उससे भी चिड़े हुए हैं। तो उन्होंने एक बयान दे डाला कि ये स्क्रीनशॉट लगा देता हूँ कि जी गाजा में भी मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है और इंडिया में भी हो रहा है जी, ये दे दिया उन्होंने। तो दूसरा स्क्रीनशॉट ये है कि भारत के विदेश मंत्रालय ने टका से जवाब दिया उनको कि भैया आप अपना देखिए और आपकी ये बातें बिल्कुल बेसलेस हैं। सही बात है, बिल्कुल बेसलेस हैं। जहां पे ईरान में लोगों को बोलने नहीं दिया, दिया जा रहा, ईरान में लोगों को लटका दिया गया इतने लोगों को, तो वहां का बंदा बोल रहा है सुप्रीम लीडर की जी भारत में जुल्म होता है। खैर वो तो इसराइल से खीज है और उन पर भी प्रेशर बढ़ रहा है ना भाई, उन पर भी प्रेशर बढ़ रहा है कि आपको भारत को लेकर ऐसे बयान देने पड़ेंगे क्योंकि भारत और इसराइल की दोस्ती आपको दिख रही है। खैर ठीक है यार, पॉलिटिकल मामला है, वो भारत और ईरान के जो संबंध है वो संबंध है, बोला होगा ठीक है आप दे दो हम कंडेम कर देंगे, हो जाएगा, आपका भी काम हो गया हमारा भी काम हो गया, खैर कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। और अगर फर्क पड़ता तो ईरान सारे संबंध तोड़ लिए होते अब तक उसने भारत से, और चाबहार पोर्ट भी भारत को नहीं दिया होता, है कि नहीं? अभी एक महीने पहले की बात है ना, एक डेढ़ महीने पहले की बात है, ये खबर लगा दी मैंने स्क्रीनशॉट कि चाबहार पोर्ट भारत के हवाले कर दिया उन्होंने, भारत ने ऑपरेशन रूप शुरू कर दिया। तो ये अभी दो चार दस दिन में तो भारत में जुल्म बढ़े नहीं है मुसलमानों पर, ऐसा तो दावा पाकिस्तान बहुत पहले से करता रहा है। तो ये मुझे लग रहा है ये मिली भगत है भारत और ईरान की, और उन्होंने कहा कि आप बयान दे दो और हम उसको कंडेम कर देंगे और बात बराबर होगी, आपकी बात भी हो जाएगी हमारी बात भी हो जाएगी। नहीं तो जाहिर सी बात है ईरान से बिजनेस नहीं करता, ईरान भारत से बिजनेस नहीं करता, ईरान चाबहार पोर्ट नहीं देता, Iran international north south transport corridor में शामिल नहीं होता, मेन अलाई नहीं होता इंडिया का, समझ रहे हैं ना। पाकिस्तान पर 18 बिलियन डॉलर का जुर्माना पेनल्टी ना ठोकता है कि नहीं, तो चलता रहता है। चलिए,
उनकी राय कि क्या वाकई बांग्लादेश एटम बम से भारत को डरा सकेगा। लेकिन आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, इंस्टाग्राम में भी फॉलो।
अच्छा, वो चाहते हैं कि पाकिस्तान से मिलकर एक न्यूक्लियर पावर बनाई जाए एक न्यू, और उससे हम इंडिया को डराएंगे।
हाँ। डराएंगे, हाँ जी।
मैं ये चाहता हूँ कि जो पहले पाकिस्तान में पड़ा हुआ हम उसका क्या कर रहे हैं, उसको तो हमारे जंग लगे हुए हैं।
हाँ, सही हो गया। हाँ।
मैं ये चाहता हूँ कि किसी और ममालिक से, जैसे हम आईएमएफ से ले रहे हैं, लो, लोन ले रहे हैं, कर्जा ले रहे हैं, हमें चाहिए कि हम किसी दूसरी एजेंसी से राब्ता करें, उनसे लोन लें और जो हमारे न्यूक्लियर पावर को जंग लग चुका है वो उसको साफ़ करें।
कर्जा, हाँ, लोन ले रहे हैं, हाँ। अच्छा।
और दूसरी बात ये कि जिसकी पावर इसके हाथ में है उसको समझाएं कि भाई तुम इसको खुद फेस करो, अगर हम न्यूक्लियर पावर चलाने की कोशिश करें हम खुद करेंगे, हमें किसी दूसरे ममालिक से जाके ऑर्डर ना लेना हो।
हाँ। भाई कोई भी नहीं एटम बम चला सकता ना, तो ये अ, अ, अच्छा हाँ, ठीक है, हाँ।
चला नहीं सकता, पर जो बात हो रही है मैं उसके ऊपर बात कर रहा हूँ कि वो कह रहे हैं कि हम मिल के न्यू बनाए, तो न्यू बना के उन्होंने शोपीस में सजाना है, जो बने पड़े हुए वो ही नहीं चलने।
न्यू नहीं बनाना अब पाकिस्तान एक एटमी पावर है, इंडिया एक एटमी पावर है, बांग्लादेश के पास तो कख भी नहीं है। वो कह रहे हैं मैं भी एक एटमी पावर बनूंगा, हाँ, और इंडिया को डराऊंगा।
वो कह रहे हैं कि मैं भी बन जाऊंगा और मेरे ऊपर भी कोई बंदा आ जाएगा जो मुझे बताएगा भाई तुम्हारे पास एटमी पावर है, हम तुम्हें कर्जा भी देंगे, हम तुम्हारा सारा कुछ ये करेंगे, जब मुल्क का दिवालिया निकल जाएगा और बाद में वो जो हमने एटमी पावर ताकत अपने सर से बनाई होगी <laughs> जो हमने जो उन्होंने मिलके बना बनाई होगी पावर, एटमी पावर, न्यूक्लियर पावर जो बनाई होगी, वो हमें कर्जा दे दे के दे दे के दे दे के हमें उस पॉइंट पे ले जाएंगे, हमारे मुल्क का दिवालिया हो जाएगा, हमारा मुल्क गुजर जाएगा और वो एटमी ताकत फिर उनके पास चली जाएगी।
हाँ। समझ गई हूँ, हाँ, हाँ। हाँ। अच्छा, बांग्लादेश भी अब मुझे लगता है पाकिस्तान की तरह उसके खजाने खाली हो रहे हैं। चलो आम पाकिस्तानी से एक मशवरा पूछते हैं, हम हमारे साथ बांग्लादेश जुड़ रहे हैं और इंडिया के खिलाफ जा रहे हैं, ये बताएं कि ये बांग्लादेशियों के साथ जस्टिस हो रही है, ये जो गवर्नमेंट कर रही है?
मुझे लगता है नहीं, जस्टिस तो नहीं हो रही है।
हाँ।
ज़ाहिर बात है वो अपने लिए उठे हैं, हम भी उठे थे और जिनके साथ उठे थे उन्हें भी उठा के डाल दिया और जो बोलने की कोशिश करता है उन्हें भी उठा के डाल देते हैं, बस यही वाले मामला।
हाँ। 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 हाँ, हाँ। ये कह रहे हैं अमेरिका पाकिस्तान से डरता था और आधे से ज्यादा पाकिस्तानी ये कहते हैं हम अमेरिका के गुलाम हैं।
मैं तो कहता हूँ मुझे बस इंजॉय मिले, जहाँ मर्जी ले जाए, मुझे इंजॉय मिलना चाहिए बस। मेरी तरफ से पाकिस्तान बड़े बाहर में, मेरी तरफ से ये दे दें पाकिस्तान को, किसी को अमेरिका को दे दें। अमेरिका के कम अज़ कम इधर डॉलर तो चलेगा ना, इधर भी जैसे अमेरिका खुश है, आज वहाँ पर डॉलर चल रहे हैं, वहाँ की जो पासपोर्ट है उनका अच्छा पासपोर्ट है, उनको वीज़ा नहीं लेना पड़ता, बगैर वीज़े के जाना पड़ता है।
तो आप पाकिस्तानी नहीं हो
हम कह रहे हैं फिर अगर इस तरह बेचना है ना इन्होंने तो फिर बेच ही दें।
तो फिर अंग्रेजों की गुलामी से आजादी क्यों हासिल की थी?
तो आज आपको पता है कितने बंदे पाकिस्तान से उठ के जा रहे हैं अंग्रेजों के पास, क्यों जा रहे हैं?
फिर आप कह रहे हो डॉलर चले। हाँ, क्यों?
फिर गुलामी के लिए जा रहे हैं ना।
हाँ बिल्कुल,
पाकिस्तान में खुशहाली नहीं है तो फिर गुलामी करनी है तो हम इधर रह के कर देते हैं, इधर भी डॉलर चला दें, इधर भी आप यहाँ पे कनाडा का यहाँ पे ले आए, यूरो ले आए, जो भी। मैं कहता हूँ कि फिर इधर जो है ना एक ही दफा जो है ना पाकिस्तान को जो ये थोड़ा थोड़ा करके बेच रहे हैं ना, सारा बेच दें, ताकि हम लोगों को पता हो कि भी हम लोगों ने अब गुलामी करनी है, इधर डॉलर चलना है, इधर ये नहीं है कि कायदे आज़म दिखा के तो यहाँ पर रिश्वत चलेगी, यहाँ पर ये नहीं होगा कि आपके साथ ज़्यादती होगी या मेरे साथ ज़्यादती होगी।
हाँ। हाँ।
अब आप मुझे ये बताएं कि आपको क्या लगता है कि आप इधर खड़ी हुई हैं, आप सेफ हैं?
हाँ, नहीं डर तो लगता है।
दो मिनट लगने, ऐसे ऐसे दो लड़के आएंगे आपको लेके चले जाएंगे, पता भी नहीं लगा, कोई पूछने वाला भी नहीं होगा।
अरे क्या ऐसे कैसे?
अब मैं बता रहा हूँ आपको, आ, इधर अगर अगर अमेरिका का कब्जा आ जाएगा ना, इधर अगर अमेरिका का कब्जा आ जाएगा, आप अगर वहाँ अमेरिका जाती हैं, आपको ये दिली सुकून होगा कि मैं इधर सेफ हूँ, मैं सेफ हूँ, मुझे यहाँ पर कोई आके हाथ नहीं लगा सकता।
आ, ये क्या? हाँ कि मैं अमेरिका में हूँ, है? हाँ। हाँ।
फिर थोड़ा थोड़ा जो बेच रहा है फिर सारा बेच दे।
नहीं, इसकी कोई गारंटी नहीं है कि आप अमेरिका में और आप सेफ हैं। अमेरिका क्राइम फ्री कंट्री थोड़ी ना है। और ऐसा तो होता है, ऐसा, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अमेरिका में महिलाओं के खिलाफ क्राइम नहीं होता, महिलाओं को, लड़कियों को किडनैप नहीं किया जाता, उनके साथ रेप नहीं होता। होता है और लोग करते हैं। क्राइम वहां भी है, क्राइम अगेंस्ट वुमेन वहां भी है। हाँ, थोड़ी ये है कि सिक्योर फील होता है, पाकिस्तान से ज्यादा सिक्योर फील होता है, यह है कि अमूमन ऐसा नहीं होता।
हम तो हमें तो पता लगे ना कि कितना सुकून है।
मतलब आप कहते हो कि अंग्रेज हुक्मरान आ जाए।
हाँ हम तो चाह रहे हैं अंग्रेज हुक्मरान आ जाए, हमें सिर्फ वो नमाजें मस्जिदें बना दे, बस हम लोग अपनी ज़िंदगी आराम से गुजार लेंगे। वैसे भी तो यहाँ से उठा उठ के पाकिस्तान जा रहे हैं ना अमेरिका, कितने कितने चले गए हैं, तो, तो फिर यही बात है।
हाँ, बारह तेरह लाख बच्चे निकल रहे हैं सालाना। हाँ,
तो मैं तो कहूँगा फिर दे दें, सारा ही दे दें।
तो बांग्लादेश को भी कोई एडवाइस दे दो, इतनी बड़ी इंडिया को डरा रहा है।
देखें बात पता क्या है, इंडिया को वो ड्राइज है वो, अब मैं कहना नहीं चाहता, बड़ी गंदी बात आ रही है ज़हन में बांग्लादेश के बारे में, अब मैं कह नहीं सकता, तो फिर वो सुन रहे हैं।
देखें, नहीं नहीं एक मिनट, बांग्लादेश जो है ना वो हमारा दोस्त मुल्क है, दोस्त मुल्क है।
हाँ, अच्छा अच्छा, अब उनके अब उनका बात करने दे। अब बांग्लादेश कभी आपका दोस्त मुल्क नहीं था,
नहीं नहीं दोस्त नहीं है
बात सुने,
क्या बात कर रहे हो?
वो, मैं गंदी गाली दे नहीं
अफगानिस्तान का बॉर्डर
हाँ
सकता, मैं अब क्या बताऊं आपको
सुन लें,
हाँ
कि बांग्लादेश किस तरह के हैं।
अफगानिस्तान का बॉर्डर,
हाँ
हाँ जी बताएं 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 आप,
अफगानिस्तान का बॉर्डर साथ लगता है, अफगानिस्तान का बॉर्डर साथ लगता है, इतने मुसलमान वहाँ पे रहते हैं, इंडिया के साथ मिलके पाकिस्तान के खिलाफ साजिशें करते हैं ना, तो जाहिर है अगर हम बांग्लादेश के साथ मिल जाएंगे तो बांग्लादेश का क्या कसूर है इसमें?
हाँ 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 अच्छा,
कोई मुस्लिम मुस्लिम ममालिक पाकिस्तान के साथ मिले, कोई एक्शन तो लिया जाए ना। अब अफगानिस्तान,
क्या फायदा ऐसे मिलने का कि आप ऊपर ऊपर से मिले हैं, दिल ही दिल में आप यहाँ पे चुगल खानियाँ कर रहे हैं कि पाकिस्तान तो चाह रहा मैं ये कर
यार अफगानिस्तान की मिसाल सामने है।
अरे बांग्लादेश तो पाकिस्तान का हिस्सा था ना, कैसे दिल साफ हो सकता है?
लूँ। दिल साफ हो ही नहीं सकता।
हाँ,
आप बांग्लादेश में जाके आप कहें मैं पाकिस्तान से आया हूँ, वो आपको ऐसे देखेंगे कि जैसे कोई गाली दे रहा कोई आपको, ऐसे है।
जैसे गाली है। हाँ बिल्कुल, ये भाई अभी भी ख्वाबों की जिंदगी में जी रहे हैं।
ख्वाबों की ज़िंदगी नहीं जीनी चाहिए ना, जो ख्वाब की ज़िंदगी में रहता है तो फिर वो फिर ऐसे ही रहता है कि बस जी इमरान खान अच्छा है तो नवाज शरीफ अच्छा है, सब चोर है, सब चोर है।
हाँ।
जो आता खाता निकल जाता है, जो आता खाता निकल जाता है।
हाँ,
कोई भी जो है ना, कोई भी जो है आपके जो है यहाँ पे कोई सही बंदा नहीं है, मैं आपको सही बताऊँ।
मैं समझता हूँ काश हम उन जैसे बन जाएं जैसे बांग्लादेशियों ने, वहाँ के स्टूडेंट्स ने जिस तरीके से वहाँ एक इनकलाब लेकर आए हैं।
किन जैसे?
तो मेरे ख्याल
उस इनकलाब का क्या करना कि खजाने खाली हो रहे हैं, बांग्लादेश या कंगलादेश बनी जा रहा है, उस इनकलाब का क्या करना है?
देखो आज़ादी से बड़ी कोई चीज़ नहीं होती।
अच्छा,
हाँ जी, आज़ादी से बड़ी कोई चीज़ नहीं होती। और दूसरा जो उन्होंने जो है ना ये कहा है ना कि हम पाकिस्तान के साथ आ, मिल के एटम बम बनाएंगे, तो ये अच्छी बात है।
मिलके एटम बम।
लेकिन पाकिस्तान की अब सब क्या, जैसे वो भाई ने ये बात बहुत अच्छी की है कि हमारे तो खुद एटम बम को जंग लग चुका है, वो तो किसी खाते का नहीं है, इससे तो कोई डरता नहीं है।
हाँ।
आज हम पूरी दुनिया के गुलाम बन चुके हैं।
हम्म।
देखो एटम बम कुछ नहीं कर सकता जब तक आपके अंदर विल ना हो, जब आपका खुद का अज़म ना हो, जब तक आप खुद जो है ना आपके जज्बा शहादत ना हो, तो उस एटम बम का क्या फ़ायदा है।
हम्म हम्म हम्म
नहीं, अगर एटम बम वो बना लेता है ना, उनके पास भी ताकत आ जाएगा। जिस तरह अभी इंडिया है, वो अफगानिस्तान का सपोर्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है?
हाँ।
क्रिकेट में उसको देखो किस तरह उसका सपोर्ट कर रहा है।
हाँ, वो कह रहे हैं इंडिया और अफगानिस्तान भाई भाई।
हमारा पाकिस्तान के
हाँ
अफगानिस्तान और इंडिया भाई भाई, इस तरह हमारा को भी चाहिए।
हाँ।
हमारा मुल्क जो तरक्की करना चाहता है ना, वो भी एक दूसरे के साथ मिलजुल के तरक्की करना चाहिए।
सर ये कह रहे हैं कि बांग्लादेश के साथ मिल जाना चाहिए, आप इस बात से एग्री करते हैं?
नहीं,
वो क्यों इधर आए? आ, क्यों बांग्लादेश के साथ क्यों नहीं मिलना चाहिए?
वो पहले ही अलहदा हो गए हैं, फिर इकट्ठे होने का कोई फ़ायदा?
हाँ, वो कह रहे हैं वो तो हमसे पहले अलहदा अब इकट्ठे होने का क्या फ़ायदा?
यही यही तो हम और हम लोगों का सोच गलत है ना, यही तो हम लोगों का सोच गलत है।
हाँ।
अगर एक बंदे के साथ आप लड़ाई की है, वो आपसे एक चीज़ छीनना चाहे, आप उनके साथ ये नहीं चाहिए कि आप उनके साथ लड़ाई करो उनसे चीज़ छीनो, आप उनसे इस तरीके से छीन लो कि लोग भी देख ले, आपकी सियासत को लोग सलाम करें, आपको वो चीज़ वो आपको इस तरह से मिलना चाहिए।
हाँ। आप आप जो है ना ख्वाबी दुनिया में रह रहे हैं, दुनिया जो है बहुत चेंज हो गई।
देखें जी, इकदाम तो बड़ा अच्छा है, पाकिस्तान के साथ मिलके कोई भी मुल्क आ जाए, बेशक बांग्लादेश नहीं कोई मुस्लिम ममालिक पाकिस्तान, देखें मुसलमान जो कंट्रीज़ हैं ना उनको आपस में अगर ये एक इकट्ठी हो गई ना तो ये दूसरे ममालिक का जो है ना हर चीज़ उसको कर, दूसरे ममालिक मुसलमानों का कुछ बिगाड़ नहीं सकते अगर ये इकट्ठे हो जाए।
तो एटम बम बना के इंडिया को, अगर इंडिया को डराना होता या इंडिया एटम बम से डरता तो हम तो नाइनटीज में एटम बम बना चुके हैं, फिर कश्मीर ले लेते हैं एटम बम दिखा के।
आप देखें ना, देखें हर चीज़ का ना कोई ना कोई स्टेप लेना ज़रूरी होता है।
अच्छा, हाँ।
उन्होंने अब चले अच्छा है ना हमारे लिए कि उन्होंने एक स्टेप ले लिया बांग्लादेश ने, हालांकि इतने साल हो गए बांग्लादेश को आज़ाद हुए पाकिस्तान से, लेकिन तब से अब तक उन्होंने कोई स्टेप नहीं लिया।
हाँ, ठीक है। हाँ।
शेख हसीना आप जिस तरह कह रही हैं स्टूडेंट्स ने वहाँ पे निकाल दिया, ठीक है, वो भी एक उन्होंने अब उनकी जो यंग जनरेशन है, जो उनकी यूथ है, वो अब इनोवेशन की तरफ आ रही है, वो नए से नए आइडिया जनरेट करेगी, वो सोचेगी कि यार हम अपने मुल्क को कैसे तरक्की दे सकते हैं, स्टेबलाइज
हाँ। तो हमारी
कर तो रहे हैं, हिंदुओं पर अटैक, माइनॉरिटीज पर अटैक, हिंदू लड़कियों को उठाना, हिंदुओं का धर्म परिवर्तन कराना, कन्वर्ट कराना, ये आइडियाज आ रहे हैं जो चौदह सौ साल पुराने आइडियाज हैं। अच्छी बात है, बांग्लादेश उनका देश है भाई, उनको जो करना है अपने देश के साथ करें, लेकिन जो कर्म करेंगे उसका फल मिलेगा और फल मिलना चालू हो चुका है। अभी देखिए, अभी खबर आई है यूपी में, यूपी में कहां पर, इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाया था कि वहां से जो टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज हैं वो भाग रही हैं और वहां पे जो ऑर्डर्स आ रहे थे वो बंद भी हो रही हैं टेक्सटाइल इंडस्ट्री, क्योंकि ऑर्डर्स अब भारत आ रहे हैं। अभी मैंने खबर पढ़ी, स्क्रीनशॉट लगा दूंगा, वहां पर यूपी का ये शहर है शायद, बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है। मैं आपको बताता हूं, बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है, समझ रहे हैं आप, ये स्क्रीनशॉट देखिए आप। और ऐसे तमिलनाडु को बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है, तमिलनाडु को टेक्सटाइल और गारमेंट की वजह से, मतलब जो इंटरनेशनल ब्रांड्स हैं उनका। तो बढ़िया है ना, बांग्लादेश से इधर आ रहा है हमारे यहाँ, डॉलर्स हमारे यहाँ आएंगे। अब बांग्लादेशी जो बड़ा कूद रहे थे, अब लो भाई इनकलाब आया है तो झेलो इनकलाब, फिर आना मत इधर, आना मत।
कैसे करें।
अवाम तो पहले ही एटम बम से तंग है कि भाई एटम बम बना लिया, इससे आगे निकल जाओ।
मुसलमान नहीं डरता, मुसलमान कहता है एटम बम बनाए दूसरों को भी मारे, हम तो शहीद हैं, कुछ भी नहीं होता, इसमें डरने वाली क्या बात है। वो तो इंडिया वाले बेचारे डरपोक हैं, वो कहते हैं एटम बम बनाओ, आ, मतलब वो सिर्फ एटम बम बना सकते हैं, वो कुछ कर नहीं सकते पाकिस्तान के मुसलमानों का।
तो एटम बम कोई भी नहीं चला सकता, इंडिया भी नहीं चला सकता, इसकी बड़ी स्ट्रिक्ट पॉलिसी, ऐसे तो कोई भी चला देगा। है वो हमारे पाकिस्तान में है, बटन क्यों नहीं दबा रहे, बटन क्यों नहीं दबा रहे हैं?
मेरे ख्याल।
ये जो बंदा है ना, पाकिस्तान में इस टाइप के बंदों के लिए दो लोगों ने बड़ी अच्छी बात कही, एटम बम को लेकर ही बात कही है। ये जो बंदा है ना जैसा, ये अपने आप को बड़ा स्मार्ट समझ रहा है, मैं देखने में हैंडसम हूँ, दाढ़ी वाड़ी रखी हुई है, खूब ट्रिमिंग श्रिमिंग करवाता हूँ, पैसा खर्च करता हूँ यार अपने ऊपर मैं, लड़कियों को फंसाऊंगा, आप समझ रहे हो यार। लेकिन इस बेवकूफ को यह नहीं पता कि एटम बम किस बला का नाम है। इस बेवकूफ को, जाहिल को यह नहीं पता कि एटम बम तो शहीद होने के लिए बना है, तो जाना ट्रक के आगे कूद जा, शहीद हो जा। फिलिस्तीन क्यों नहीं जाता तू? छोड़ फिलिस्तीन, भारत ही आ जा कश्मीर में, लेकिन तू नहीं आएगा। डर तो तुझे भी लगता है, फट्टू हो तुम लोग। मैं सुनवाता हूं, पहले हसन निसार को सुनिए और उसके बाद तेरे एयरफोर्स के फॉर्मर चीफ असगर खान, उसको सुन।
ये जो अनपढ़ों का टोला यहाँ फिरता है ना, बड़ा एटमी जंग और ये सजा के रखा हुआ है और ये डेकोरेशन पीस है, इन जाहिलों ने पढ़ा ही नहीं कि एटम बम होता क्या है। अब एक अरब से ज्यादा की पॉपुलेशन है, हम है सत्रह करोड़। सोच लें कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान एटमी जंग हो जाती है, आपका अठारह करोड़ गया, आपने चार गुना ज्यादा बर्बाद कर दिया, कितना? अस्सी करोड़, वो फिर बीस करोड़ का मुल्क है। कोई होश के नाखून लें, ये पागलों का इधर एक हजूम है, ये एक अजीब तरह का कन्फ्यूजन, ये वाहिद कौम है जो अपनी बर्बादी की खबरों का जश्न, जश्न मनाती है।
You see, our nuclear weapon uh, capability, according to ourselves, in India specific. India specific. This is what we've always said. This is absolutely ridiculous. What do we mean by that? Some uh, madman sitting there will press the button and you'll have nuclear war. And, and one or two bombs in Pakistan will finish Pakistan, but won't destroy India. We have no need for this weapon. And if we use it, we'll destroy Pakistan. Not at all necessary. We have no nuclear threat. This uh, uh, stupid idea of the new, we are nuclear power. Who are you going to use against your nuclear weapons against? If you use one, you will get destroyed.
तो अगर इन दोनों लोगों की बातें सुनकर तुझे अंदाजा मिल गया होगा कि एटम बॉम्ब का मतलब क्या है, तब तो ठीक है, वरना तेरे माँ बाप को भी पछतावा होगा ऐसी बातें सुनकर कि मेरा ये नालायक बेटा कैसी बातें कर रहा है, इसको समझ नहीं है, बुद्धि नहीं है इसके पास। दो कौड़ी का, दो फूटी हुई कौड़ी के बराबर के तेरे पास दिमाग नहीं जो तू ऐसी बातें कर रहा है। कपड़े अच्छे पहनने से और चेहरा मोहरा ठीक कर लेने से आदमी इंटेलेक्चुअल और अच्छा नहीं होता। बेवकूफ बेवकूफ ही रहेगा।
ख्याल से ना एटम बम चला देना चाहिए।
अच्छा।
जी दुनिया में रह के क्या करना है, आर्जी दुनिया, हर इंसान ने मर जाना है।
मतलब आप पाकिस्तान में
मेरे बच्चे हैं अभी छोटे, मैं क्यों नहीं चलाना एटम है, मेरे भी छोटे छोटे बच्चे हैं, मैंने अभी बड़ा होना है, उनको बड़ा करना है, फिर उसके बाद उनको पढ़ाना है लिखाना है,
हाँ
ये फिक्र
फिर अभी आपकी शादी एक ना
मैंने भी अभी जीना है।
मुसलमानों को जन्नत में जाएंगे, हूरों की सरदारनी आप होंगी, कितना मजा आएगा।
किया हमने को करना है बड़ा कुछ।
मुसलमान ही मुसलमान हर जगह पे, एम ये अकलियतों को तहफ़्फ़ुज़ देने का।
नहीं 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 नहीं, मैं चाहती हूँ कि हमारे मुल्क की इकोनॉमी बेहतर हो, हम भी अमीर मुल्क बने, मैं ग्रीन पासपोर्ट दिखाऊं, लोग मुझे सलाम ठोके, वाह पाकिस्तान से आइए। ये एटम बम तो हमने कब का रखा हुआ है, वर्स्ट तरीन पासपोर्ट है। बांग्लादेश अपने पाँव पे कुल्हाड़ा मारा है, अपनी इकोनॉमी को बर्बाद करने के बजाय इंडिया उसको सपोर्ट कर रहा है, इकोनॉमिकली सपोर्ट कर रहा है, मेडिकल वीज़ाज दे रहा है, फिर करोड़ों बंगालियों का जो कारोबार है वो इंडिया से लिंक है, और अब वो इंडिया को इतने बड़े मुल्क को आप डरा सकते हो जो दुनिया की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी, उनकी डिप्लोमेसी देखिए, उनकी पॉलिटिक्स देखिए, थोड़ी सीरियस बातों पे भी तवज्जो दे। बहत्तर हुरे तो सब देखते हैं ख्वाब उसके।
देखिए अब जब उन्होंने एक स्टेप ले लिया, उन्होंने कह दिया जी कि हम पाकिस्तान के साथ मिल के एटम बम बनाएंगे। अब इसमें देखें अवाम जो है ना वो सिर्फ, अब जैसे आप आ गए हैं मेरा इंटरव्यू लेने, हम लोगों तक अपनी बातों को पहुंचा ज़रूर सकते हैं, लेकिन हाँ, लेकिन हम ना गवर्नमेंट के मामलात में ना दखल अंदाजी नहीं दे सकते, किसी किस्म का इंटरफेयर नहीं कर सकते।
हाँ। पहुंचा रहे हैं, हाँ, डिस्कस कर सकते हैं। हाँ। आपको लगता है कि हम हम पाकिस्तानी उनकी मदद करेंगे?
मेरे ख्याल से तो करनी तो चाहिए हमें।
अमेरिका एटम बम बनाने देगा किसी को?
अमेरिका देखें, जब तक इमरान खान था ना तब तक अमेरिका जो है ना वो अमेरिका जो था वो डरता था पाकिस्तान।
इस तरह नहीं होता, बायलेटरल रिलेशंस इस तरह नहीं होते हैं।
हाँ।
अमेरिका डरता था, ये साबित हो गया, ये बहुत बड़ा चोमू है, ये बहुत बड़ा चोमू है भाई। अगर तू मेरा वीडियो देख रहा है ना, बुरा मत मानियो, बुरा मत मानियो, तेरे घर वालों को अफसोस हो रहा होगा कि तुझे क्यों पैदा किया हमने, बहुत अफसोस हो रहा होगा। अरे कुछ अच्छी बातें कर, नॉलेज की बातें कर। तेरी बातों से झलक गया कि तेरा पढ़ाई लिखाई से कोई मतलब नहीं है, तेरे पास नॉलेज धेले भर की नहीं है। बस आज का काम, बढ़िया टी शर्ट पहनूंगा, जीन्स पहनूंगा, थोड़ा सेट साट करूंगा मामला, बाहर जाके लड़कियां ताड़ूंगा, घर वापस आ।
दुनिया में कोई भी मुल्क है वो प्रेफर कर रहा है वो इंडिया से अपने रिलेशंस अच्छे करेगा, वो पाकिस्तान से नहीं करेगा।
हम्म ठीक हो गया। हाँ ठीक है,
हमारी सिचुएशन है, हमारे मुल्क की एक कंडीशन।
हाँ तो ये बांग्लादेश को क्या सांप सूंघ गया, ये इनके सितारे उल्टे हरकत कर रहे हैं। आपने बोला कि दुनिया का हर मुल्क इस वक्त जो है इंडिया की मार्केट में एंटर होना चाह रहा है, बांग्लादेश इंडिया को एटम बम बना के धमकी दे रहा है।
नहीं, उनका एक प्रोफेसर इस तरह कर रहा है।
हाँ तो और बांग्लादेश की मीडिया के अंदर भी ये चीजें बड़ी सीरियसली ली जा रही है। प्रोफेसर साहब ने ऐसे तो नहीं ना बोल दिया।
चलें, उनके पास पैसा आ रहा है, अभी उनका दिमाग ख़राब हो रहा है।
बांग्लादेश अभी उड़ेगा हवा में।
हाँ, जिस तरह 1960 में शायद हमारे पास था।
अच्छा, तो भारत इंतजार कर रहा है कि बांग्लादेश पहले उड़े फिर जब नीचे गिरेगा। मालदीव्स भी तो गिरा था, मालदीव्स भी तो ऐसे उड़ा था।
अच्छा, नहीं मालदीव्स का मुझे नहीं पता।
अच्छा चलिए, आपने कहा, अच्छा हमने ये देखा है कि जो जितनी भी इंडिया के इर्द गिर्द नेबरिंग कंट्री है, जब उनके अंदर नई गवर्नमेंट्स आती हैं, कुछ ऐसी होती हैं जो इंडिया को बहुत ज़्यादा हेट करती है, उनके ख़िलाफ़ ऐसी पॉलिसीज़ बनाती है, बयानबाजी भी करती है, लेकिन छः से सात महीनों के बाद वही लोग होते हैं जो कि इंडिया के कदमों में बैठे होते हैं। अब इंडियन मीडिया कह रहा है कि भाई आप हमारी जब डेमोक्रेसी को बांग्लादेश इग्नोर कर सकता है, हमारी डिप्लोमेसी को बांग्लादेश इग्नोर कर सकता है, लेकिन जो हमारी रॉ एजेंसी है उसको बांग्लादेश कैसे इग्नोर करेगा?
नहीं, रॉ एजेंसी
पाकिस्तानी, भारत की मीडिया ने कभी रॉ एजेंसी को लेकर ऐसी बात नहीं की, नेवर। मुझे लगता है कि ऐसी खबर है, आप प्लीज बताएं कौन से चैनल पे ऐसी बात हुई है। हाँ, पॉडकास्ट वॉडकास्ट पे हो सकता है किसी ने इंडिविजुअल तौर पे बात की होगी, मीडिया ने कभी नहीं कहा कि हमारी डिप्लोमेसी से आप इग्नोर कर सकते हैं, हमारी डेमोक्रेसी इग्नोर कर सकते हैं, रॉ को कैसे इग्नोर करेंगे। और रॉ के बारे में कभी हमारे यहाँ ऐसी बातें नहीं होती, मतलब पॉडकास्ट पे भी और इधर भी उधर भी, मतलब बहुत मुश्किल है कि ऐसी बातें हो रॉ के बारे में, क्योंकि रॉ के बारे में किसी को कुछ पता ही नहीं है। रॉ वाले क्या करते हैं नहीं करते हैं वो कुछ पता नहीं है। रॉ का अभी चीफ कौन है मुझे ये भी नहीं पता यार, ध्यान से उतर गया मेरे। अरे बात तेरी, बताइए यार, इतनी सीक्रेट सर्विस है हमारी, मुझे नाम ध्यान में नहीं आ रहा कि लास्ट टाइम मैंने रॉ के चीफ का नाम कब लिया था। आपके वाले को तो हमें पता है। आप सोचिए भाई, रॉ का काम है एक्सटर्नल मामलों से निपटना, वो अपना काम कर रही है, हमें उससे क्या मतलब है यार। भारत के एक आम नागरिक को रॉ से क्या मतलब है? कोई मतलब नहीं। आपको मतलब है आईएसआई से, हमें नहीं है। हमें पता है कि वो बड़े प्रोफेशनल लोग हैं रॉ वाले हमारे, और प्रोफेशनली हर वो काम करते हैं जिससे भारत को एक्सटर्नल थ्रेट से बचाया जा सके। बस मैं इतना जानता हूं, और मैं इससे ज्यादा जानने की इच्छा भी नहीं रखता। नहीं जानना मुझे कौन क्या क्या कहां कर रहा है। हमें यह पता है कि हम सुरक्षित हैं, हम बड़े आराम से रह रहे हैं, एक्सटर्नल थ्रेट से बचे हुए हैं। इसका मतलब है कि वो लोग सही काम कर रहे हैं, बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं।
रॉ एजेंसी ना रॉ एजेंसी इतनी इन्फ्लुएंशियल है या एफिशिएंट है ना,
ये आप पाकिस्तान में कह रहे हैं बाईस से तेईस लोग इधर फड़का के जा चुके हैं और ये यूनाइटेड नेशन में हम केस लेके गए हुए हैं।
ना ना मैं समझता हूँ कि तीनों कंट्रीज़ में सब कॉन्टिनेंट की किसी भी हमारी ये जो स्पाई एजेंसीज हैं इतनी इफ़ेक्टिव नहीं है।
अच्छा,
ये बेसिकली हम लोग हैं स्टोरी पे बिलीव करते हैं, हमें कहानियाँ बनाने का शौक़ है, बस इन चीज़ों में हम पड़े रहते हैं।
हम्म हम्म
मेन चीज़ इकोनॉमी होती है, अगर आपकी इकोनॉमी स्ट्रॉन्ग है तो आपकी हर चीज़ स्ट्रॉन्ग है।
हम्म स्ट्रॉन्ग है बिल्कुल, लोग बात भी सुनते हैं भाई।
दुनिया में इंडिया की इकोनॉमी देखी जाती है, इंडियंस की रिस्पेक्ट होती है आउट ऑफ द कंट्री, उन्हें इंडियंस बैक करते हैं।
हम्म
हम पाकिस्तानी जब आउट ऑफ द कंट्री जाते हैं, हमें हमारे पाकिस्तानी लेग पुलिंग करते हैं।
हम्म हम्म।
आप लोगों के कॉन्सेप्ट में ही गड़बड़ है।
इंडियंस की रिस्पेक्ट इसलिए नहीं है कि इंडिया दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी इकॉनमी है या आगे चल के तीसरी सबसे बड़ी इकॉनमी बन जाएगा, ये बिल्कुल ये पैमाना नहीं है रिस्पेक्ट का। इंडियंस की रिस्पेक्ट इसलिए है कि इंडियंस जहां भी जाते हैं कुछ कंस्ट्रक्टिव करते हैं, डिस्ट्रक्टिव नहीं करते पाकिस्तानियों की तरफ। कितने इंडियंस को आपने सुना होगा कि पकड़ा गया है टेररिस्ट एक्टिविटीज में प्लानिंग करते हुए? मैं आपको दर्जनों इंसिडेंट्स गिनवा सकता हूं जिसमें पाकिस्तानी पकड़ा गया, दर्जनों। अमेरिका में वो साजिद मर्चेंट, स्क्रीनशॉट लगा रहा हूं, अभी हाल ही में पकड़ा गया है टेरर एक्टिविटीज के लिए। कनाडा में पाकिस्तानी पकड़ा गया है, 20 साल का लड़का, स्क्रीनशॉट लगाया हुआ है टेरर एक्टिविटीज में। ग्रीस में 8 पाकिस्तानी पकड़े गए टेरर एक्टिविटीज में। एक सौ उनतालीस यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट पाकिस्तान में। अब इससे ज्यादा क्या बताऊं मैं, आप इंडियंस का बता दीजिए, एक यूएन डेजिग्नेटेड टेररिस्ट इंडिया का बता दीजिए, और ऐसे इंडियंस जो पकड़े गए हो जो टेरर एक्टिविटीज में हो आप बता दीजिए। हमारी रिस्पेक्ट इसलिए है क्योंकि हम जहां भी जाते हैं वहां दंगा फसाद नहीं करते। हम जहां जाते हैं उसे हम आप लोगों की तरह शरिया लॉ लगाने की कोशिश नहीं करते। हम जहां जाते हैं वहां पर लोगों को तबलीग करके कन्वर्ट कराने का काम नहीं करते। हम जहां जाते हैं वहां पर फ्री की चीजें जो सरकार की तरफ से मिल रही है उसको लेने के लिए बेतहाशा बच्चे नहीं पैदा कर रहे होते। हम जहां जाते हैं अपनी काबिलियत दिखाते हैं, हम जहां जाते हैं उस इलाके की इकोनॉमी को बढ़ा देते हैं। और ये मैं नहीं कहता, आपको दो लोगों की बातें सुनवाता हूं, दोनों अमेरिकन हैं, दोनों की बातें सुनिए तब आपको अंदाजा लगेगा। सुनिए।
Especially those who have immigrated from India. Uh, we have a very large portion of my community that's made up of almost 100,000 people who have immigrated directly from India. One out of every five doctors in my community is from India. They represent some of the best citizens we have in America. Although they make up about 1% of American society, they pay about 6% of the taxes. They are amongst the top producers, and they do not cause problems. They follow laws. They don't have the problems that we see other people have when they come to the emergency room for overdoses and, uh, depression, anxiety, because they are the most productive, most family-oriented, and the best of what represents American citizens. God bless my Indian constituents.
This is according to the U.S. Census Bureau, where Indian Americans rank amongst other ethnic groups. If you look at this chart here, this is 2018, Indians all the way at the top at $120,000 income. Taiwanese is number two. They're ahead of them by nearly 25%, 24%. Chinese third, Japanese fourth, and it's Pakistani, Filipino, Indonesian, Korean, Cambodian, Hmong, and then Vietnamese. And look where white Americans are at $65,000. Indians make fifty-five more thousand dollars per year than white Americans.
तो इंडियंस की रिस्पेक्ट इसलिए है, ना कि इकोनॉमी सबसे बड़ी है इसलिए।
तो आप लोग रहेंगे बेवकूफ के बेवकूफ, चूरन दे दिया जाता है, खा लिया। इकॉनमी बड़ी है इसलिए, तब तो यार चाइनीज की रिस्पेक्ट हर जगह होनी चाहिए थी, होती है क्या? अमेरिकन की रिस्पेक्ट हर जगह होनी चाहिए, होती है क्या?
बीमारी है बहुत बड़ी है,
एक हमारी ये साइकोलॉजी है, फिर चलें इस तरह कह लें, शरीकादारी जिसे कहा जाता है, तो एक इकोनॉमी का फैक्टर भी है हमारा, हमें लोग पसंद नहीं करते हैं।
साइकोलॉजी नहीं जेनेटिक बीमारी है, सही वाला लफ्ज यूज कर हाँ ठीक है, इंडियंस को पसंद करते हैं सिर्फ ऑनेस्ट भी तो बड़े हैं
हाँ, क्योंकि।
ये अगर बांग्लादेश हमसे पाकिस्तान को कह रहा है कि अगर आप हमारे साथ मिलकर एटम बम बनाना चाह रहे हैं तो इसमें तो फ़ायदा है, हमारे उनसे उनसे अच्छे ताल्लुकात हो जाएंगे।
ना।
इंडिया से तो पहले ही हमारे ख़राब है, लेकिन इससे आप वो कुछ भी नहीं कह सकते कि अब उनकी इकानमी ख़राब हो जाएगी। वो लाजमी उन्होंने कुछ देखा होगा, ये तो नहीं भी सारा उन्होंने सरमाया उधर लगा देना, उनमें उनका खुद खुद का कुछ होगा अलहदा निज़ाम, फिर ही बनाएंगे।
हाँ हाँ
हम पाकिस्तान ने बना लिया था, पाकिस्तान ने कौन सा भी एक दिन पैसे दिए और एटम बम बन गया, इसने भी कोई पचास साठ तीस साल की तो मेहनत लगी है, एटम बम बना है।
हाँ हाँ।
अब ये अभी, और ये एक दूसरी बात, आप
नहीं, इंडिया से दुश्मनी लेना कोई आसान बात है छोटे मुल्कों के लिए?
दुश्मनी आप कैसे कह रहे हैं अभी दुश्मनी? अब इंडिया के हमारे साथ दुश्मनी ऐसे थोड़ी ना अभी आके हमें गोली मार देंगे, ये वो कुछ भी नहीं है। एक अब देखें आप, वो
भाई इकोनॉमी को ब्लॉक कर दिया, हमें पूरी दुनिया में आइसोलेट कर दिया, और इससे बड़ी दुश्मन
इंडिया ने थोड़ी ना किया है, हमारे अपने काम ऐसे हैं थोड़े से, वो भी हम अपने हुक्मरानों को कहते रहते हैं अभी नवाज शरीफ सही है वो गलत है, हमारे अपने ऐसे हैं, वो ऐसे ही कहते हैं इंडिया ने किया।
ये बात इंडिया ने थोड़ी ना किया। हाँ वो तो हाँ हाँ
इंडिया का क्या, अब किसी अब आप किसी कोई आपके पास सोशल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो ना आपके पास, आप इंडिया के इंडिया के किसी अवाम को कहें यार आप आप पाकिस्तानी को कैसा समझते हैं, वो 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 अच्छा समझेंगे।
पॉलिसीज हमारी गलत है। हाँ वो कहेंगे अच्छा हाँ
हमारा क्या, हुकूमत हुकूमत ऊपर से वो भी
कौन सा इंडियन है जो कहेगा कि अच्छा समझते हैं?
वो भी मिली हुई है। हमको लगता है अवाम अवाम हुकूमत को लगता है अवाम के दिलों में नफरत है, अवाम को लगता है हुकूमत लड़ रही है, हैं दोनों इकट्ठे। अब इंडिया इंडिया से हमारी जंग हो भी नहीं सकती, कैसे करेंगे? उनके पास भी एटम बम है, हमारे पास भी एटम बम है, हम मारेंगे वो भी मार देंगे, दोनों ख़त्म।
हाँ हाँ
अब जंग तो हो ही नहीं सकती ना इस दौर में, हो सकती है अब जैसे अब एटम बम का ये है अभी चलो अब
हाँ
क्यों निन्यानवे में पाकिस्तान के पास एटम बम नहीं था जब करगिल की वॉर हुई थी? नहीं था। अब एटम बम वाला मैंने शुरू में एग्जांपल दिया ना, भारत तो फिर भी बच जाएगा, पाकिस्तान नक्शे से मिट जाएगा।
बम का ये है अभी चलो अब जैसे फ़लस्तीन के साथ हो रहा है, उसके पास एटम बम नहीं था, उस पर आगे वो जोर आजमाई कर रहे हैं।
हाँ
अगर उनके पास भी होता वो जोर आजमाई ना करते।
हाँ
एटम बम की सिर्फ यही है अभी एक सिर्फ ढाल है, चला वो भी नहीं सकते थे, चला हम भी नहीं सकते, रखा है बस, कोई आगे हमें दबा नहीं सकता, ये ज़रूरी है, पावर है बस।
हाँ नहीं सकते, कोई भी नहीं चल हाँ एक पावर के तौर पे रखा है। हाँ अगर इंडिया और पाकिस्तान बांग्लादेश अपने इख्तलाफात ख़त्म करके एक हो जाते हैं तो कितना फ़ायदा पहुंचेगा? क्योंकि मुझे लगता है कि बांग्लादेश बेवकूफ़ी कर रहा है।
नहीं आप ऐसे क्या, हम आप देखें ना, हम हैं बहुत लो लेवल पे, हमको लगता है पता नहीं इंडिया और पाकिस्तान में कितनी हुआ है। हमारे पास टमाटर सारा इंडिया से आ रहा है, बहुत सारी सब्जियां अजनास, आप कोई बीज ले लें इंडिया से आ रहा है।
हाँ
इंडिया और पाकिस्तान की तजारत है, सब है।
है, लेकिन दुबई के थ्रू। हाँ
अवाम अवाम को लगता है कि ज़रा हमें जंग है, कोई भी जंग नहीं।
चलो छोड़ो यार, बात बंद करो। आवाम को लगता है कि जंग है, अरे आवाम ही सारी मुसीबतों की जड़ है।
पाकिस्तान की जो आवाम है ना, वो सारी मुसीबतों की जड़ है, क्योंकि पाकिस्तान की आवाम ने कभी गलत के खिलाफ प्रोटेस्ट नहीं किया। जब पहली बार पाकिस्तान ने अटैक किया उस वक्त प्रोटेस्ट करना चाहिए था कि आपको भारत पर अटैक करने की क्या जरूरत थी। जब पहली बार आपके यहाँ मार्शल लॉ लगा तो आपको प्रोटेस्ट करने के लिए सड़कों पर उतरना चाहिए था कि ये मार्शल लॉ कैसे लगा दिया, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई, तुम्हारा काम था सरहदों पर रहना, तुम तुम्हारे हाथ में ताकत तुमने कैसे ले ली। जब आपके यहाँ स्कूल कॉलेज नहीं बन रहे हैं तो आपको पूछना चाहिए था कि क्यों नहीं बना रही है सरकार, आपको सरकार के खिलाफ प्रोटेस्ट करना चाहिए था। आज इमरान खान साल भर से बंद है, आप लोग घरों में बंद हैं, सड़कों पर नहीं उतर उतर रहे, और आप लोग कहते हैं कि ऐसा ना वैसा। बेवकूफ कौम है, जाहिल कौम है, डरपोक कौम है, एक नंबर के नीच कौम है आप लोग। इसलिए आपका देश आज भिखमंगा है, इसलिए आज आपके देश के पीएम को हर जगह भीख मांगनी पड़ती है। पच्चीसवीं बार आपके यहाँ आईएमएफ के यहाँ गए हैं, आपके यहाँ लोन मांगे। यह है असलियत। अब आइए बांग्लादेश को तो हम निपट लेंगे यार, बांग्लादेश जैसे कितने आए और चले गए। दोस्तों आप बताएं कमेंट करके आप क्या कहते हैं। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद। तो अगर आप चाहते हैं मुझसे बात करना, मुझसे कोई सवाल पूछना, तो Fancall पर आप मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। Fancall में ये सुविधा है कि आप अपने हिसाब से वहां पर जाकर टाइम स्लॉट बुक कर सकते हैं कि आपको फलाने दिन मुझसे बात करनी है, फलाने टाइम पे मुझसे बात करनी है। लेकिन ये भी बता दूं कि ये पेड सर्विस है।